हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में सीखेंगे रोजाना बोले जाने वाले अंग्रेजी वाक्य। सो फर्स्ट we have, चलो एक काम करते हैं। Let's do one thing. Let's do one thing. चलो एक काम करते हैं। नेक्स्ट, पहले मुझे पूरा करने दो। Let me complete first. Let me complete first. पहले मुझे पूरा करने दो। कंप्लीट मीन्स पूरा करना। नेक्स्ट है, यहाँ मत उतरो। Don't get off here. Don't get off here. यहाँ मत उतरो। नेक्स्ट we have, कभी कभी घर आया करो। Drop in home sometimes. Drop in home sometimes. कभी कभी घर आया करो। नेक्स्ट, खूब मुस्कुराओ। Smile a lot. Smile a lot. खूब मुस्कुराओ। नेक्स्ट we have, सीधे अपने घर जाओ। Go straight to your home. Go straight to your home. सीधे अपने घर जाओ। स्ट्रेट मीन्स सीधे। नेक्स्ट we have, किस किस का हो गया। Who all are done. Who all are done. किस किस का हो गया। जैसे बहुत सारे लोग हों और वे कुछ काम कर रहे हों तो वहाँ पे ये पूछा जा सकता है किस किस का हो गया। Who all are done. Next we have, मैं सीखने में अपना समय बिताता हूँ। I spend my time in learning. I spend my time in learning. मैं सीखने में अपना समय बिताता हूँ या व्यतीत करता हूँ। नेक्स्ट we have, सीधे खड़े रहो, झुको नहीं। Stand upright, don't bend. Stand upright, don't bend. Bend means होता है झुकना और अपराइट मीन्स होता है सीधे। नेक्स्ट we have, जाने की ज़रूरत नहीं है। There is no need to go. जाने की ज़रूरत नहीं है। There is no need to go. ऐसे ही कुछ सेंटेंस बोल सकते हैं जैसे कहने की ज़रूरत नहीं है। There is no need to say या पूछने की ज़रूरत नहीं है। There is no need to ask. Next we have, मुझे तुम्हें कुछ बताने दो। Let me tell you something. Let me tell you something. मुझे तुम्हें कुछ बताने दो। नेक्स्ट सेंटेंस, हम सब तुम्हारे साथ हैं। We all are with you. We all are with you. हम सब तुम्हारे साथ हैं।
नेक्स्ट है, तुम कहाँ कुछ कहती हो, या फिर ये कहिएगा तुम कहाँ कुछ कह पाती हो। You hardly ever speak, या तुम मुश्किल से ही कुछ बोल पाती हो। You hardly ever speak. Next sentence है, मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा। I will not let you go. I will not let you go. मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा। नेक्स्ट सेंटेंस है, मेरे साथ रहो। Be with me. Be with me, मेरे साथ रहो। ऐसे ही अगले सेंटेंस भी बोल सकते हैं, जैसे उसके साथ रहो। Be with him. Be with him और be with her. Next sentence है, तुम वहाँ किसके साथ थे? With whom were you there. With whom were you there. तुम वहाँ किसके साथ थे? अगला वाक्य है, वहाँ देखने को कुछ नहीं है। There is nothing to see. There is nothing to see. वहाँ देखने को कुछ नहीं है। नेक्स्ट सेंटेंस, वहाँ खाने को कुछ नहीं है। There is nothing to eat. There is nothing to eat. वहाँ खाने को कुछ नहीं है या वहाँ खाने के लिए कुछ नहीं है। नेक्स्ट सेंटेंस, टेबल पर पेन था या पेन टेबल पर था। There was a pen on the table. There was a pen on the table. Table पर पेन था। नेक्स्ट we have, अपने दोस्तों से बात करो। Talk to your friends. Talk to your friends. अपने दोस्तों के साथ बात करो। नेक्स्ट, किसी दोस्त को मत छोड़ो। Don't leave any friend. Don't leave any friend. Leave means छोड़ना। किसी दोस्त को मत छोड़ो। नेक्स्ट, अपना हिसाब कर लो। Clear your accounts. Clear your accounts. अपना हिसाब कर लो। नेक्स्ट सेंटेंस है, क्या तुमने कुछ कहा? Did you say something. Did you say something. क्या तुमने कुछ कहा? नेक्स्ट है, जल्दी ठीक हो जाइए या जल्दी ठीक हो जाओ। Get well soon. Get well soon. अगर कोई व्यक्ति बीमार है और उसको ठीक होने के लिए आप कहेंगे कि जल्दी ठीक हो जाइए, तो वहाँ पर ये यूज़ करेंगे गेट वेल सून, जल्दी ठीक हो जाइए। नेक्स्ट सेंटेंस है, इस कार से बाहर निकल जाओ। Get out of this car. Get out of this car. इस कार से बाहर निकल जाओ या चले जाओ।
Next sentence we have, तुम अब क्या कर रहे हो? What are you doing now? What are you doing now? तुम अब क्या कर रहे हो? नेक्स्ट सेंटेंस वी हैव, तुम वहाँ क्यों छिपे हुए हो? Why are you hidden there? Why are you hidden there? तुम वहाँ पर क्यों छिपे हुए हो? नेक्स्ट, समय देखो या समय को देखो। Look at the time. Look at the time. समय को देखो। नेक्स्ट, मैं तुम्हारा कौन हूँ? Who am I to you? Who am I to you? मैं तुम्हारा कौन हूँ या मैं तुम्हारा कौन लगता हूँ? Who am I to you? Next sentence है, हमारे पास कुछ है। We have something. We have something. हमारे पास कुछ है या कुछ चीज़ है। नेक्स्ट है, उसे ये मत करने दो। Don't let him do this. Don't let him do this. उसे ये मत करने दो। नेक्स्ट, ये कुछ और है। This is something else. This is something else. ये कुछ और है। नेक्स्ट सेंटेंस है, ये कोई और है। This is someone else. This is someone else. ये कुछ और है। नेक्स्ट सेंटेंस है, मैं जाना तो चाहता हूँ पर जा नहीं सकता। I want to go but I can't. I want to go but I can't. मैं जाना तो चाहता हूँ पर जा नहीं सकता। नेक्स्ट सेंटेंस वी हैव, उस लड़के के साथ ठहरो। Stay with that boy. Stay with that boy. उस लड़के के साथ ठहरो। स्टे मीन्स ठहरना या फिर कहीं पर रुकना। नेक्स्ट है, वो तुम्हारे लिए रुका हुआ है। He is waiting for you. He is waiting for you. Waiting means इंतजार करना। नेक्स्ट है, अपने माता-पिता को देखने जाओ। Go to see your parents. Go to see your parents. अपने माता-पिता को देखने जाओ। नेक्स्ट, यह तुम्हारा नहीं है। This is not yours. This is not yours. यह तुम्हारा नहीं है।
Next we have मेरे बारे में सोचो। Think about me. Think about me. मेरे बारे में सोचो या विचार करो। नेक्स्ट है, तुमने उसे क्या बताया? What did you tell him? What did you tell him? तुमने उसे क्या बताया? नेक्स्ट सेंटेंस वी हैव, इस लड़की को यहाँ काम करने दो। Let this girl work here. Let this girl work here. इस लड़की को यहाँ पर काम करने दो। नेक्स्ट, तुम घर के अंदर थे। You were inside the house. You were inside the house. तुम घर के अंदर थे। नेक्स्ट सेंटेंस वी हैव, उसे ढूंढने दो। Let him find out. Let him find out. उसे ढूंढने दो। नेक्स्ट वी हैव, उसे परेशान मत करो। Don't bother him. Don't bother him. उसे परेशान मत करो या तंग मत करो। बॉदर मीन्स होता है परेशान करना, या डोंट वैक्स हिम, उसे तंग मत करो। नेक्स्ट वी हैव, अपनी कार यहाँ खड़ी मत करो। Don't park your car here. Don't park your car here. यहाँ पर अपनी कार पार्क मत करो या खड़ी मत करो। नेक्स्ट सेंटेंस वी हैव, क्या तुम्हारे पास कुछ था? Did you have something? Did you have something? क्या तुम्हारे पास कुछ था? नेक्स्ट, नीले पेन से मत लिखिए। Don't write with a blue pen. Don't write with a blue pen. नीले पेन से मत लिखिए। क्या है उसका नाम? What is his name? What is his name? क्या है उसका नाम या उसका नाम क्या है? What is his name? Next है, तुम्हारे पास क्या है? What do you have? What do you have? तुम्हारे पास क्या है? नेक्स्ट, उसके पास कुछ नहीं है। He doesn't have anything. He doesn't have anything और he has nothing. He has nothing. उसके पास कुछ नहीं है। नेक्स्ट सेंटेंस वी हैव, तुम्हारे पास कितना पैसा है? How much money do you have? How much money do you have? तुम्हारे पास कितना पैसा है? नेक्स्ट, ये तुम्हारे लिए मेरा प्यार है। This is my love for you. This is my love for you. ये तुम्हारे लिए मेरा प्यार है।
Next sentence we have, क्या तुम्हारे पास मोबाइल है? Do you have a mobile? Do you have a mobile? क्या तुम्हारे पास मोबाइल है? नेक्स्ट, तुम दिल्ली के आसपास हो। You are near about Delhi. You are near about Delhi. तुम दिल्ली के आसपास हो। नेक्स्ट, तुम मेरे करीबी दोस्त हो। You are my close friend. You are my close friend. तुम मेरे करीबी दोस्त हो। नेक्स्ट we have, वो दिल्ली से अभी अभी आया है या वो अभी अभी दिल्ली से आया है। He has just come from Delhi. He has just come from Delhi. वो दिल्ली से अभी अभी आया है। नेक्स्ट, बताओ मुझे क्या करना चाहिए। Tell me what should I do. Tell me what should I do. बताओ मुझे क्या करना चाहिए। नेक्स्ट, खुद के लिए तो हर कोई करता है। Everybody does for himself. Everybody does for himself. खुद के लिए तो हर कोई करता है। नेक्स्ट है, मैं एक घंटा पढ़ता हूँ। I study for an hour. I study for an hour. मैं एक घंटा पढ़ता हूँ। नेक्स्ट है, अपने कमरे में जाओ और इंतज़ार करो। Go to your room and wait there. Go to your room and wait there. अपने कमरे में जाओ और इंतज़ार करो। नेक्स्ट we have, कहीं घूमने जाने का मन कर रहा है। I feel like going somewhere. I feel like going somewhere. कहीं घूमने जाने का मन कर रहा है। नेक्स्ट है, मैं कुछ कह रही हूँ। I am saying something. I am saying something. मैं कुछ कह रही हूँ। नेक्स्ट है, अपने दांत अच्छी तरह साफ करें। Clean your teeth well. Clean your teeth well. अपने दांत अच्छी तरह साफ करें। नेक्स्ट है, वो तुम्हारे पीछे खड़ा था। He was standing behind you. He was standing behind you. वो तुम्हारे पीछे खड़ा था। नेक्स्ट, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। Take care of your health. Take care of your health. अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें।
नेक्स्ट, वह आज आ रहा होगा। He would be coming today. He would be coming today. वह आज आ रहा होगा। नेक्स्ट we have तुम कहाँ जा रहे हो? Where are you going? Where are you going? तुम कहाँ जा रहे हो? नेक्स्ट है, मैं तुम पर भरोसा कैसे कर सकता हूँ? How can I trust you? How can I trust you? मैं तुम पर भरोसा कैसे कर सकता हूँ या विश्वास कैसे कर सकता हूँ? नेक्स्ट, आपसे ये उम्मीद नहीं थी या मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी। I didn't expect it from you. I didn't expect it from you. मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी। नेक्स्ट, मैं आज यह पुस्तक पढ़ूंगा। I will read this book today. I will read this book today. मैं आज ये पुस्तक पढ़ूंगा। नेक्स्ट है, मेरे मित्र दोषी थे। My friends were guilty. My friends were guilty. Guilty means दोषी। मेरे मित्र या दोस्त दोषी थे। नेक्स्ट है, मैं कल बाजार जाऊंगा। I will go to market tomorrow. I will go to market tomorrow. मैं कल बाजार जाऊंगा। नेक्स्ट, हम रात को सोएंगे। We will sleep at night. We will sleep at night. हम रात को सोएंगे। इन सब फाइलों को लेकर आओ। Bring all these files. Bring all these files. इन सब फाइलों को लेकर आओ। नेक्स्ट we have, क्या आप मेरी बात सुन रहे हो? Are you listening to me? Are you listening to me? क्या आप मेरी बात सुन रहे हो? Are you listening to me? Next, पूछने की ज़रूरत नहीं, वो पहले से ही जानता है। Needless to ask, he already knows. Needless to ask, he already knows. पूछने की ज़रूरत नहीं, वो पहले से ही जानता है। नेक्स्ट we have, वो बहुत देर बाद आया था। He had come after a long. He had come after a long. वो बहुत देर बाद आया था। नेक्स्ट है, तुम्हारा चेहरा मुझे किसी की याद दिलाता है। Your face reminds me of someone. Your face reminds me of someone. तुम्हारा चेहरा मुझे किसी की याद दिलाता है। मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। I was waiting for you. I was waiting for you. मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी या कर रहा था। I was waiting for you.
नेक्स्ट वी हैव उसने मेरा साथ दिया था। He had stood by me. He had stood by me. उसने मेरा साथ दिया था या वह मेरे साथ खड़ा रहा था। नेक्स्ट, कहने की ज़रूरत नहीं कि वो पागल है। Needless to say that he is mad. Needless to say that he is mad. कहने की ज़रूरत नहीं है कि वो पागल है। नेक्स्ट है, किसी से कुछ मत मांगना। Don't ask anything from anybody. Don't ask anything from anybody. किसी से कुछ मत मांगना। नेक्स्ट, मैं आपसे कुछ पूछ रही हूँ। I am asking you something. I am asking you something. मैं आपसे कुछ पूछ रही हूँ या पूछ रहा हूँ। नेक्स्ट, मैं क्या-क्या खा सकता हूँ? What all can I eat? What all can I eat? मैं क्या-क्या खा सकता हूँ? What all can I eat? Next, वो हकला रहा था। He was stammering. He was stammering. वो हकला रहा था। नेक्स्ट, कितने दिन लगेंगे या कितना समय लगेगा? How long will it take? How long will it take? कितने दिन लगेंगे? नेक्स्ट, यह शर्ट कितने की है? What is the cost of this shirt? What is the cost of this shirt? यह शर्ट या कमीज कितने की है? नेक्स्ट वी हैव, तुमने मुझे जगाया क्यों नहीं? Why didn't you wake me up? Why didn't you wake me up? तुमने मुझे जगाया क्यों नहीं? नेक्स्ट है, यह कमीज मैली है। This shirt is dirty. This shirt is dirty. यह कमीज मैली है या गंदी है। तुम कब मिलोगे? When will you meet? When will you meet? तुम कब मिलोगे? नेक्स्ट वी हैव, सबसे अच्छी शर्ट कौन सी है? Which shirt is the best? Which shirt is the best? सबसे अच्छी शर्ट कौन सी है? नेक्स्ट है, तुमने हमेशा मुझे डांटा। You always scolded me. You always scolded me. तुमने हमेशा मुझे डांटा। नेक्स्ट है, मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया। I really did wrong to you. I really did wrong to you. मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया। रॉन्ग मीन्स बुरा या गलत। नेक्स्ट है, वो नहा रहा है। He is taking a bath. He is taking a bath. वह नहा रहा है।
नेक्स्ट, उसे मेहनत करनी पड़ेगी। He will have to work hard. He will have to work hard. उसे मेहनत करनी पड़ेगी। नेक्स्ट, आप कब आए? When did you come? When did you come? आप कब आए? नेक्स्ट है, मेरा एक काम करोगे या क्या आप मेरा एक काम करोगे? Would you do me a favour please? Would you do me a favour please? क्या आप मेरा एक काम करोगे? नेक्स्ट, वे बाजार जा रहे हैं। They are going to market. They are going to market. वे बाजार जा रहे हैं। They are going to market. Next है, उसे माफ़ी मांगनी पड़ेगी। He will have to say sorry. He will have to say sorry. उसे माफ़ी मांगनी पड़ेगी। नेक्स्ट, समझ गए। अंडरस्टूड, अंडरस्टूड और गॉट इट, गॉट इट, समझ गए। नेक्स्ट है, इससे बेहतर कुछ हो नहीं सकता। Nothing could be better than this. Nothing could be better than this. इससे बेहतर कुछ हो नहीं सकता। Thanks for watching. Please like, share and subscribe to the channel.